गुड इवनिंग दोस्तों। Kahte Sunte 89.3 एफएम के इस शॉर्ट स्टोरी सेगमेंट में आप सबका स्वागत है। मैं आपका मेज़बान तौफीक अहमद आपका खैर मकदम करता हूँ। दोस्तों, पिछले हफ्ते मैंने आपके समक्ष एक कहानी रखी थी इस उम्मीद से कि मैं आप तक ये संदेशा पहुँचा सकूँ कि कैसे हमें सतर्क रहना चाहिए हमारी सोशल मीडिया एक्टिविटीज़ पर। अब ज़ाहिर है कि इंटरनेट और ख़ास तौर से सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगी का इतना महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुके हैं कि हम इससे पूरी तरह कटकर तो रह नहीं सकते। तो क्यों ना हम इसका अधिकतम लाभ उठाएँ। ऐसा ही कुछ अभी चंद दिनों पहले हुआ। कुछ भले लोगों की नेक नियति और व्हाट्सएप मैसेंजर ऐप के सही उपयोग ने एक परिवार को एक नई आशा, एक नई उमंग दी। कभी कभी जैसे आपका एक फैसला ज़िंदगी और मौत के बीच का अंतर बन जाता है, वैसे ही आज जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, वो किसी के जीवन में आशा और निराशा का अंतर बन गया। दोस्तों, आज की कहानी मेरी कल्पना नहीं, एक सच्ची घटना है। इसमें मेंशन किए गए लोग असली हैं और उनका साहस भी उतना ही सच्चा। 30 जून 2019 मेरी पिछली कहानी के ब्रॉडकास्ट के एग्जैक्टली तीन दिन बाद मेरे व्हाट्सएप के एलुमनाई ग्रुप पर एक मैसेज आया। उस पर लिखा था, my name is Neha Prakash and I am raising funds for my husband Ajay Prakash. He has been fighting a brain stroke. And the message went on. जी, मैं जानता हूँ कि ऐसे ढेर सारे मैसेजेस हमारे सोशल मीडिया के अलग अलग फीड्स पर अक्सर नज़र आते हैं, लेकिन ये मैसेज अलग था। Ajay Prakash happens to be my alumni and Neha ma'am his wife. मैंने ये दोनों नाम कभी अपने जीवन में नहीं सुने और ना ही मैं इन दोनों को व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ। और अगर ये मैसेज कहीं और होता तो शायद मैं अनदेखा भी कर देता, लेकिन इस मैसेज को नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक वजह से। Institute of hotel management and catering technology Ahmedabad, जहाँ से मैंने ग्रेजुएशन करी है, उसकी एलुमनाई का एक कोर व्हाट्सएप ग्रुप है और करीब सात से आठ रीजनल चैप्टर्स के ग्रुप। एक बात जो मैंने इस ग्रुप की, या तो फिर ये कहें कि इस ग्रुप के एडमिन्स की नोटिस करी है, वो किसी भी कीमत पर कोई भी इर्रेलेवेंट पोस्ट को स्ट्रांगली डिस्करेज करते हैं और पार्टिसिपेंट्स अलाइक इस डिसिप्लिन को मेंटेन करते हैं। सिर्फ एक ही रूल है जिसे सब फॉलो करते हैं, only hotel industry and alumni related posts, period.
अगर कोई गलती से कुछ पोस्ट कर भी देता है तो उसे रियलाइज़ करते ही रिट्रैक्ट कर लेता है, वरना एडमिन्स उन्हें रिस्पेक्टफुली हटा देते हैं और उन्हें पर्सनली इन्फॉर्म करते हैं, ना कि पब्लिकली शेम करते हैं कि आगे के लिए वो कॉशन एक्सरसाइज करें। जहाँ मेरी सुबह दसियों व्हाट्सएप ग्रुप से सैकड़ों मैसेजेस को बिना पढ़े मार्क रेड करते हुए होती है, वहीं पर कुछ ऐसे व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं जिनके मैसेजेस मैं इस विश्वास से पढ़ता हूँ कि इसमें कोई ऐसा मैसेज नहीं होगा जहाँ मुझे ये लिखा मिलेगा कि इस मैसेज को सौ लोगों को फॉरवर्ड कीजिए तो अच्छी खबर आएगी या तो कुछ ऐसा हो जाएगा जो आपने कभी कुछ सोचा नहीं होगा। एताल एताल। अब क्योंकि इस ग्रुप में 1980s से लेकर फ्रेश ग्रेजुएट्स तक काफ़ी सारे पार्टिसिपेंट्स हैं, ज़ाहिर है हम सबको तो नहीं जानते, but I am sure you all understand the connection to your alma mater and the bond that you share with your alumni. It can never be overstated. तो जब ये मैसेज आया तो सडनली जिस ग्रुप में 250 के ऊपर लोग होने के बावजूद दिन के एक या दो मैसेजेस आते थे, अचानक मैसेजेस की बाढ़ आना शुरू हो गई। इस मुहिम को हमारे तमाम व्हाट्सएप ग्रुप्स पर एक हमारे एलुमनाई ने स्पीयरहेड किया, मिस्टर भास्कर शर्मा। अगेन, मैं इनको भी परसों तक पर्सनली नहीं जानता था और अभी भी हमारा रिश्ता सिर्फ एक फ़ोन कॉल जितना ही स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि ये 1997 के बैच से हैं और मैं 2004। The only connection was our alma mater, which got stronger obviously because of a well-disciplined WhatsApp group of the alumni. उस फ़ोन कॉल से मुझे पता चला कि एक ऑनगोइंग मीटिंग के बीच अचानक एक paralysis attack, Ajay Prakash was rushed to the hospital by his colleagues, an unexpected brain stroke followed by multiple surgeries. पहले तो ब्रेन क्लॉट्स रिमूव किए गए, फिर बताया गया कि ब्रेन में स्वेलिंग है तो क्रेनियोटॉमी सर्जरी करनी होगी, followed by doctors fees, post operation care, medicines और उस पर से दिल्ली का फोर्टिस हॉस्पिटल। देखते ही देखते हमारे ही जैसे एक साधारण मिडिल क्लास फैमिली ने अचानक खुद को पंद्रह लाख रुपए के कर्ज में पाया। और ये by the way full recovery के लिए नहीं, ये कीमत थी सिर्फ जान बचाने के लिए। एक हंसती खेलती ज़िंदगी कब कौन सा मोड़ ले ले, ये कोई नहीं जानता। ऐसे ही वक्त काम आते हैं दोस्त और वेल विशर्स। भास्कर सर से जब मेरी फ़ोन पे बात हुई तो उन्होंने बताया कि उन्हें भी ये सब नहीं पता था। वो तो नेहा जी के क्राउड क्राउड फंड अपील का जब पोस्ट उन्होंने देखा तब उन्हें ये सब पता चला। उन्होंने फिर ये ज़िम्मा उठाया हर एक नेटवर्क में एलुमनाई एंड सोशल, व्हाट्सएप के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए और कई अनेक माध्यमों द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा इस बात को लोगों तक पहुंचाने का।
देखते ही देखते कुछ लोगों ने पैसों से, कुछ लोगों ने अपने इन्फ्लुएंस से, जैसे भी कर सकते थे अपना योगदान किया। हमारे मिडल ईस्ट चैप्टर ने तो alumnis collectively seventy thousand rupees collect करके पर्सनली कंट्रीब्यूट किया और हमारे कोर ग्रुप के इंडिविजुअल कॉन्ट्रीब्यूशंस कुछ चार, साढ़े चार लाख तक पहुँच चुके हैं। सबने कुछ मिलकर करीब करीब सात लाख जमा कर लिए हैं। और जहाँ तक रही उनके क्राउड फंड पोर्टल की बात, वहाँ भी कुछ चार लाख से ऊपर पैसे जमा हो चुके हैं। मुझे पता चला first hand the power of positive use of internet and social media. जहाँ तक रकम का सवाल है, वो तो अब तक पूरी नहीं हो पाई है, पर इस बीच जब तीन दिन पहले नेहा जी का एक पत्र हमारे ग्रुप में फॉरवर्ड किया तो एहसास हुआ कि हमारी छोटी छोटी कोशिशों ने भी अजय सर के परिवार का मानवता में विश्वास एक बार फिर जगा दिया। नेहा मैम का जो लेटर था, it read something like this: thanks to all, in the last twenty four hours my faith in humanity has reached zenith. I have no words to describe the feelings I have for you. और दोस्तों, मेरी आंखों में आंसू तो तब आए जब उन्होंने ये लिखा, every money transfer SMS in my phone is like a ray of hope and the phone has not stopped pinging since yesterday. I never knew I had such a huge family. दोस्तों, आज का ये ब्रॉडकास्ट मूल रूप से आप तक इसलिए पहुंचाना चाहता था मैं कि आप भी समझ सकें the power of internet and media is in our hands and it is we who have to choose for what purpose we use it. और जहाँ तक रही मेरे एलुमनाइज की बात जो इस वक्त ये प्रोग्राम सुन रहे हैं, और मुझे पता है कि दुनिया भर में आप सब इस ब्रॉडकास्ट को सुन रहे हैं, because I have ensured that this podcast reaches to you one way और the other. ये ब्रॉडकास्ट एक चैरिटी अपील नहीं है आप लोगों के लिए डियर एलुमनाइज, ये आपकी जिम्मेदारी है और मैं आपको आपकी जिम्मेदारी को याद दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ इस माध्यम से। There is a woman out there who has regarded you as her family. It is your responsibility now to turn and hold up Your end of this honour. You know exactly how to get in touch with Ajay sir's family और even our alumni group for that matter. और अगर नहीं तो आप मेरे फेसबुक पेज पर मतलब T A U F double E Q Taufeeq Ahmed A H M E D once again T A U F double E Q A H M E D Taufeeq Ahmed मेरे फेसबुक पेज पर या फिर Kahte Sunte के फेसबुक पेज पर मिस्टर अजय प्रकाश की कंडीशन और मिसेस नेहा प्रकाश की अपील का पोस्ट देखकर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आखिर में मैं शुक्रिया करना चाहूँगा माननीय अनिल गोयल सर का, जिन्होंने हमारे सारे एलुमनाई ग्रुप्स को डिसिप्लिन में रखने और प्रोडक्टिव रखने का बीड़ा उठाया है और उसे सक्सेसफुली एग्जीक्यूट भी किया है। बाय the way, जो हमारे ओशिना रीजन के एलुमनाइज हैं वो मुझे डायरेक्टली भी कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर स्टूडियो पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो फिर इंतज़ार किस बात का, फ़ोन उठाइए और डायल करिए nine eight double two double eight nine three या फिर हमसे संपर्क करें व्हाट्सएप पर zero double four nine double zero four zero five three और हमारे ओवरसीज़ कॉलर्स के लिए plus six one double four nine double zero four zero five three. मुस्कुराते रहिए, सुनते रहिए, Kahte Sunte हर गुरुवार रात आठ बजे से दस बजे तक। This is your host Taufeeq Ahmed signing out. अगले हफ्ते फिर मिलते हैं ओनली ऑन 89.3 2 G L F F M पर। गुड नाइट, शब खैर, शुभ रात्रि। Stay healthy and stay safe.